दोस्तों, आज आपको बताते हैं अमेरिका के राष्ट्रपति चुनाव के बारे में। नमस्कार। तो अमेरिका वासियों ने अपने नए राष्ट्रपति का चुनाव कर लिया है। इस चुनाव में republican party के उम्मीदवार और वर्तमान राष्ट्रपति रहे donald trump की हार हो गई है। उन्हें केवल दो सौ चौहत्तर
उन्हें केवल 214 वोट मिले हैं।
वोट मिले हैं, जबकि डेमोक्रेटिक पार्टी के राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार जो बाइडेन को 290 वोट मिले हैं और राष्ट्रपति बनने के लिए 270 वोटों की ज़रूरत थी, जिससे बाइडन के वोट 20 ज़्यादा हैं।
ट्रंप को केवल 214 वोट मिले।
अभी तीन स्टेटों में गिनती चल रही है और उसमें भी जो बाइडन आगे चल रहे हैं। राष्ट्रपति निर्वाचित होना तय होते ही अमेरिका की सड़कों पर लोग जश्न मनाने उमड़ पड़े हैं। लोग जीत का जश्न मना रहे हैं और अपनी जीत सुनिश्चित होने के बाद जो बाइडन ने कहा है कि वह बांटने का नहीं, जोड़ने का काम करेंगे, सभी को साथ लेकर चलेंगे। इससे पहले उन्होंने ट्रंप के लिए भी कहा था कि हम चुनाव में प्रतिद्वंदी थे, कोई दुश्मन नहीं, हमें मिलजुल कर काम करना होगा। तो जो बाइडन अमेरिका के छियालीसवें राष्ट्रपति होंगे। उनके साथ ही उपराष्ट्रपति के तौर पर भारतीय मूल की कमला हैरिस भी चुनी गई हैं, वह उपराष्ट्रपति होंगी। अमेरिका के इतिहास में वह पहली महिला और अश्वेत होंगी जो उपराष्ट्रपति के पद पर पहुंची हैं। कमला हैरिस भारतीय मूल की हैं। उन्हें लेकर भारतीय समुदाय में भी काफ़ी खुशी जताई जा रही है। और जो बाइडन को लेकर भी भारतीय समाज में काफ़ी आशंकाएं हैं। कुछ लोगों को लग रहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की donald trump से दोस्ती की वजह से शायद अमेरिका और भारत के रिश्ते वैसे नहीं रहें, लेकिन बहुत सारे लोग, अधिकतर लोगों का, विचारकों का, जानकारों का मानना है कि ऐसा नहीं होगा।
अमेरिका जो बाइडन के नेतृत्व में भी भारत का दोस्त बना रहेगा और इसकी एक संकेत मिला है जो चीन के ग्लोबल टाइम्स अखबार ने जो है जो बाइडन की जीत की आलोचना की है। तो इससे लगता है कि चीन को लगता है कि उसको जो बाइडन की तरफ से भी समर्थन नहीं मिलेगा और जो बाइडन ने भी चीन के विस्तारवादी नीति की आलोचना की है। तो कुल मिला के ये लगता है कि जो बाइडन के राष्ट्रपति बनने के बाद अमेरिका भारत के रिश्तों पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। सर्द, कुछ सर्द और कुछ नर्म की संभावनाएं और आशंकाएं तो हमेशा ही बनी रहती हैं। तो बता दें कि जो बाइडन उनतीस साल की उम्र में सीनेटर चुने गए थे और 78 साल की उम्र में राष्ट्रपति चुने गए हैं, छियालीस छियालीसवें राष्ट्रपति। इसके पहले वो बराक ओबामा जब राष्ट्रपति थे तो वो उपराष्ट्रपति हुआ करते थे। माना जाता है कि बराक ओबामा की अधिकतर नीतियों, खास करके विदेश नीतियों का निर्धारण जो बाइडेन ही किया करते थे। तो इस जीत में, जो बाइडेन की जीत में, डेमोक्रेटिक की जीत में के मायने क्या हैं, इसके बारे में अमेरिकी लेखक द न्यूयॉर्क टाइम्स में लिखते हैं David Brooks. David Brooks New York Times में लिखते हैं, अपने कॉलम में लिखते हैं कि चुनाव हमें शिक्षित भी करते हैं, मतदाता हमेशा बुद्धिमान नहीं होते, लेकिन वह आम तौर पर चीज़ों को समझते हैं। वह अपने जीवन के बारे में हमारी दी गई सूचनाओं से ज़्यादा जानते हैं और चुनाव नतीजों में वह अक्सर महत्वपूर्ण संदेश देते हैं। डेविड कहते हैं कि पॉपुलर वोटों में जो बाइडन की जीत निश्चित करने के जरिए ज़्यादातर अमेरिकियों ने हमें जो संदेश दिया है वह यह है कि ट्रंप अस्वीकार्य हैं। मतलब अमेरिका को ट्रंप अस्वीकार्य थे, इसलिए ज़्यादातर लोगों ने उनके खिलाफ वोट दिया और जो बाइडन को जिताया। यहाँ तक कि जो बाइडन उन स्टेटों में भी जीत गए जहाँ पर रिपब्लिकन की जीत तय मानी जाती थी, republican party के वोट तय माने जाते थे, वहाँ पर भी democrate जो बाइडन की जीत सुनिश्चित हुई है, केवल इसलिए क्योंकि अधिकतर अमेरिकी चाहते थे कि ट्रंप दोबारा राष्ट्रपति पद पर ना आए। और इसी का नतीजा रहा है कि 28 साल बाद donald trump दूसरे राष्ट्रपति हैं जो व्हाइट हाउस नहीं पहुँचे हैं। चुनाव हारने के साथ ही donald trump 28 साल के बाद अमेरिका के पहले राष्ट्रपति होंगे जो दूसरे कार्यकाल के लिए व्हाइट हाउस नहीं पहुँच पाए। इससे पहले उन्नीस सौ बानवे में जॉर्ज एच डब्ल्यू बुश दूसरे कार्यकाल के लिए जीत हासिल नहीं कर पाए थे। उन्हें बिल क्लिंटन के हाथों हार का सामना करना पड़ा था। बुश के बाद Bill Clinton, George W Bush और फिर बराक ओबामा अमेरिका के राष्ट्रपति बने और तीनों ने अपने दो-दो कार्यकाल पूरे किए। पिछले करीब सौ वर्षों में अमेरिका के अधिकांश राष्ट्रपतियों ने अपने दूसरे कार्यकाल के लिए जीत हासिल की, लेकिन चार राष्ट्रपति ऐसे हुए जो सिर्फ एक कार्यकाल के लिए कार्यकाल के लिए चुने गए। हार्वर्ड हूवर 4 मार्च उन्नीस सौ उनतीस से 4 मार्च 1933 तक अमेरिका के इकतीसवें राष्ट्रपति रहे। वह दूसरे कार्यकाल के लिए नहीं चुने गए। उन्हें डोमो, उन्हें democrate उम्मीदवार फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट ने हराया था। वहीं जेराल्ड फोर्ड 9 अगस्त 1974 से 20 जनवरी 1977 तक राष्ट्रपति रहे। उन्हें 1976 के चुनाव में democrate उम्मीदवार जिमी कार्टर के हाथों हार का सामना करना पड़ा था। 1974 में वाटरगेट कांड के बाद जब तत्कालीन राष्ट्रपति रिचर्ड निक्सन ने पद से इस्तीफा दे दिया था, तब उपराष्ट्रपति फोर्ड को राष्ट्रपति पद पर नियुक्त किया गया था। फोर्ड को 1976 में हराने वाले जिमी कार्टर दूसरी बार अमेरिका के राष्ट्रपति नहीं बन पाए। उन्हें 1980 में रिपब्लिकन रोनाल्ड रीगन ने हराया था और अब donald trump 28 साल बाद ऐसे राष्ट्रपति हैं जो दोबारा राष्ट्रपति नहीं चुने गए हैं। डेविड ब्रुक्स कहते हैं कि चुनाव नतीजों में मतदाता अक्सर महा, अक्सर महत्वपूर्ण संदेश देते हैं। उनका कहना है कि इस चुनाव से भी कुछ संदेश मतदाताओं ने अमेरिकी समाज को दिया है। उसमें से वह ये क्या मानते हैं कि अमेरिका एक विभाजित और भेदभाव वाले देश देश हो गया है, लेकिन यह तय है कि 2016 की तुलना में कई लाख अधिक अश्वेत मतदाताओं ने डेमोक्रेटिक पार्टी को वोट दिया, जबकि श्वेत मतदाता रिपब्लिकन को वोट देते हैं। लेकिन ये पहली बार हुआ कि उन्होंने democrate को वोट दिया। अनेक लोगों ने एक ऐसे राष्ट्रपति को हटाने के लिए जो लोकतांत्रिक अमेरिका की बुनियाद के ही विरुद्ध है, पक्षपाती राजनीति के खिलाफ मतदान किया, ऐसा डेविड ब्रुक्स मानते हैं। डेविड ब्रुक्स कहते हैं कि मतदाताओं ने जो दूसरा संदेश दिया है वह यह है कि चर्च को राज्य से अलग करो। हमारे यहाँ राजनीतिक ध्रुवीकरण का लंबा इतिहास है, हमारे यहाँ मतलब अमेरिका में, जो आगे भी जारी रहने वाला है, लेकिन पिछले कुछ साल से ध्रुवीकरण ने इतना भीषण रूप ले लिया है कि धार्मिक युद्ध की आशंका पैदा होने लगी है। मतदाताओं ने दोनों ही राजनीतिक पार्टियों को बताया है कि अगर वोट पाना है तो वास्तविक मुद्दों के इर्द गिर्द रहें और अगर आप धर्म के आधार पर हमें लड़ाना चाहते हैं तो कहीं और जाएँ। उन्होंने रिपब्लिकन्स को खासकर बताया है कि ट्रंप के सन की नारे मेक अमेरिका ग्रेट अगेन के बगैर आप ज़्यादा ताकतवर हैं। सच तो यह है कि चुनावी नतीजा ट्रंप की तुलना में republican party के लिए कहीं बेहतर रहा है। ट्रंप भले ही हार रहे हों, लेकिन republican party का राज्यों में शानदार प्रदर्शन रहा है। इसका मतलब यह है कि कम से कम अगले 10 साल तक अमेरिकी राजनीति में रिपब्लिकन का ही वर्चस्व रहेगा। इस लिहाज से ग्रैंड ओल्ड पार्टी यानी रिपब्लिकन का भविष्य एक बहुनस्ली कामकाजी वर्ग की वर्ग की पार्टी के रूप में उभर रहा है। रिपब्लिकन को लैटिन अमेरिकी, अफ्रीकी अमेरिकी और मुस्लिम मतदाताओं के बीच आश्चर्यजनक रूप से समर्थन मिला है। ट्रंप को अश्वेतों के जितने वोट मिले हैं उतना पिछले 60 साल में किसी रिपब्लिकन उम्मीदवार को नहीं मिला है। लेकिन इसका क्षेत्र श्रेय नस्लवादी ट्रंप को नहीं बल्कि उनकी पार्टी को जाता है, जिसने छोटे उद्योग और आर्थिक प्रगति को लगातार सहारा दिया। ऐसे ही मतदाताओं ने डेमोक्रेटिक पार्टी को बताया है कि अगर उसने अपनी नीतियों के बारे में बेहतर ढंग से बताया होता तो उसका प्रदर्शन और बेहतर होता। अगर डेमो डेमोक्रेटिक पार्टी के सामने बेहद शानदार तरीके से जीत हासिल करने का कोई अवसर था तो वह इसी बार था, क्योंकि उसकी लड़ाई एक अनैतिक और चरम अयोग्य व्यक्ति के खिलाफ थी, लेकिन डेमोक्रेटिक पार्टी यह अवसर भली भांति भुना पाने में नाकाम रही है। इसमें दोष सिर्फ उसकी नीतियों का नहीं है। बाइडन की नीतियां बेहद लोकप्रिय रही हैं, लेकिन उनकी पार्टी ने जाने अनजाने एक दीवार खड़ी कर दी, जिस कारण आधा अमेरिका उनकी पहुंच से बाहर रह गया।
अमेरिका की राजनीति प्रगतिशील इसलिए है क्योंकि इसने स्थानीयता के बजाय विविधता को तरजीह दी है, लेकिन मतदाताओं को इस बार विभाजित अमेरिका दिखा, जिसमें एक तरफ डेमोक्रेट्स विविधता की बात करते रहे, दूसरी ओर रिपब्लिकन नस्लवाद पर जोर देते रहे। इस दौरान घटी घटनाओं से भी चीज़ें बदली। चुनाव दर चुनाव डेमोक्रेटिक पार्टी उभरने में नाकाम रही। यही नहीं, पार्टी ने इस बीच अमेरिका में हुई विविध घटनाओं का सरलीकरण किया। वह यह भाप पाने में नाकाम रही कि अमेरिका में नस्लवादी भावना उभर रही है। इसके अलावा पार्टी अपनी पीठ खुद थपथपाती रही। मतदाताओं ने हमें ऐसी राजनीतिक व्यवस्था सौंपी है जिसका नेतृत्व समझौता जो बाइडेन, नैन्सी पेलोसी और मिच मैककोनेल करेंगे। हमारे सामने दो ऐसी पार्टियां हैं जिनका आधार कामकाजी वर्ग है। ऐसे में शायद अगले कुछ साल इस प्रतिद्वंद्विता में बीते कि अमेरिका के लिए कौन बेहतर है। क्या सरकार के विभाजित होने से गतिरोध पैदा हो सकता है? डेविड ब्रुक्स सवाल करते हैं और जवाब भी देते हैं कि शायद। जैसे ही मैककोनाल रिपब्लिकन के हित में कदम उठाएंगे, हालांकि मैं इस पर निश्चित नहीं हूँ। सांस्कृतिक मामलों में अमेरिका बदतर तरीके से विभाजित है, लेकिन आर्थिक मुद्दों पर वैसा विभाजन नहीं है। लोकप्रियतावाद ने रिपब्लिकन समर्थकों में सरकार विरोधी भावना मजबूत की और मार्को रूबियो, जॉश हॉवले और टॉम कॉटन जैसे सीनेटरों की सोच को मजबूती मिली, जिनका मानना है कि सरकार को उद्योग क्षेत्र से और जुड़ना चाहिए, श्रमिकों के प्रशिक्षण पर जोर देना चाहिए, इंफ्रास्ट्रक्चर बैंक गठित करना चाहिए, वेज सब्सिडी देनी चाहिए आदि आदि। मतदाताओं ने हमें फिर से याद दिलाया है कि दूसरे पक्ष की उपेक्षा नहीं की जा सकती, हमें एक दूसरे के साथ ही जीना होगा। अपने नैतिक सोच में फ़र्क को हमें किताबों, फिल्मों और जुलूसों द्वारा दूर करना चाहिए, राजनीतिक जोर ज़बरदस्ती से नहीं। तो डेविड ब्रुक्स का साफ मानना है कि अमेरिकी जनता ने एक ऐसे राष्ट्रपति को नकारा है जो कि उस पद के योग्य नहीं था। बता दें कि जॉन बाइडन की राजनीतिक यात्रा काफ़ी उथल-पुथल रही है। वह 1972 में, जॉन बाइडन 1972 में सीनेट के लिए पहली बार चुने गए, तब उनकी उम्र मात्र उनतीस साल थी। अमेरिकी इतिहास में दूसरे सबसे युवा सीनेटर थे। वर्ष 2020 में, यानी अब जब वह चुनाव जीत चुके हैं और अमेरिका के छियालीसवें राष्ट्रपति पद की शपथ लेंगे, तब उनकी उम्र अठहत्तर साल है। वह अमेरिका के सबसे उम्र द्वार दराज राष्ट्रपति बनने जा रहे हैं। अमेरिकी चुनाव के इतिहास में बाइडन को सबसे अधिक वोट मिले हैं, जो लोकप्रिय वोट हैं उसमें भी उन्हें सबसे ज़्यादा मिले हैं।
तो उन्हें वोट इसलिए सबसे ज़्यादा मिले हैं। डेविड ब्रुक्स की बात को याद रखें तो अमेरिकी जनता ट्रंप को पसंद नहीं करती थी, उनकी दक्षिणपंथी नीतियों के कारण, उनके नस्लवाद नीतियों के कारण अमेरिकी जनता उन्हें पसंद नहीं करती थी, इसलिए उन्हें नकार दिया। इससे पहले जॉन बाइडन दो बार 1988 और 2008 में डेमोक्रेटिक पार्टी के उम्मीदवार थे, मतलब राष्ट्रपति के उम्मीदवार थे। पहली बार तब उन्हें अपना नामांकन वापस लेना पड़ा था जब उन पर ब्रिटिश लेबर पार्टी के नेता नील किनाक का भाषण चुराने का आरोप लगा था और दूसरी बार वह बेहद कम समर्थन मिलने के कारण उन्हें अपना समर्थन, अपना नाम वापस लेना पड़ा था। छः बार सीनेटर और अमेरिका के सैंतालीसवें उपराष्ट्रपति रह चुके बाइडन मध्यम वर्गीय परिवार से आते हैं। बचपन में उन्हें बोलने की समस्या थी और बहुत मेहनत से उन्होंने व्यक्तित्व कला सीखी। हालांकि अपनी बेतुकी बातों के कारण अब भी वह कई बार उसी तरह मजाक के पात्र बनते हैं जिस तरह स्कूल में शिक्षकों और सहपाठियों के निशाने पर होते थे। बाइडन बाइडन की राजनीतिक यात्रा उनकी पारिवारिक त्रासदियों के कारण बाधित होती रही है। वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर में सीनेट के लिए चुने जाने के कुछ ही दिनों बाद कार दुर्घटना में उनकी पत्नी और बेटी की मृत्यु हो गई थी। तब उन्होंने अस्पताल के उस कमरे से शपथ ली थी जिसमें उनके घायल दो छोटे बेटों का इलाज चल रहा था। ऐसे ही 2015 में बेटे की ब्रेन कैंसर से मौत के कारण अगले साल के राष्ट्रपति चुनाव में उनकी महत्वाकांक्षा को धक्का लगा। एक जर्नल में उन्होंने लिखा है कि मैं कभी अपने जीवन की योजना नहीं बना पाया। जब भी मैं ऐसा करने की कोशिश करता हूँ, मेरा व्यक्तिगत जीवन इसमें खलल डालता है। करीब 50 साल लंबी बाइडन की राजनीतिक यात्रा उतार चढ़ाव भरी रही।